खुद को इतना परफेक्ट बनाओ कि जिसने भी आपको ठुकराया है वह आपकी एक झलक देखने के लिए तरस जाए। जी हां दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel genius Shiksha पर। तो दोस्तों आज के इस क्लास में हम लेकर आ चुके हैं हिंदी पढ़ना कैसे सीखे। आपके मन में यह सवाल उठता है कि मैं हिंदी कैसे सीखूं, कैसे पढ़ूं, किस तरह से मैं शुरुआत करूं, कहां से कैसे पढ़ूं। तो वो सारे के सारे सवाल जो है ना उसका जवाब इस क्लास में मिलने वाला है, क्योंकि बिल्कुल शुरू से स्टेप बाय स्टेप हिंदी सीखने का जितना भी बेसिक चाहिए, हिंदी सीखने का जितना भी चाहिए, वो सारा का सारा जो है ना इस क्लास में बिल्कुल आपको कंप्लीटली बताने वाला हूं। और आज से आपका वो सारा का सारा प्रॉब्लम खत्म हो जाएगा कि बोलूं कैसे, लिखूं कैसे, पढ़ूं। तो आप जो है ना इस क्लास को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा और हो सके तो इस क्लास को आप बार बार देखिएगा। देख करके इस क्लास में जो भी बताया जाएगा उसको जो है ना याद कर लीजिएगा और आप अपने कॉपी में लिख लीजिएगा। तो आइए इस क्लास को हम शुरू करते हैं। क्लास को शुरू करने से पहले इस क्लास को कर दीजिए लाइक, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब, और साथ में जो बेल आइकन दिखेगा तो ऑल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दीजिएगा, ताकि हम जब भी क्लास अपलोड करेंगे तो आप तक जो है ना पहुंचता रहे। और क्लास को आप लास्ट तक और पूरे ध्यान से देखिएगा, ठीक है। तो देखिए ये जो है ना ये मास्टर क्लास वन है हिंदी सीखने का। आपके कहने के अनुसार ही आप बोल रहे थे लोग कि हाँ सर एक न्यू मास्टर क्लास शुरू कीजिए हिंदी का, तो मैंने आपके अनुसार, मैं अपने अनुसार से नहीं, आप जैसे मांग करते हो, जैसे पढ़ना चाहते हो वैसा क्लास जो है ना आपके सामने हम ला देता हूं। थोड़ा देर होता है लेकिन परफेक्ट क्लास लेकर आता हूं आपके सामने, ठीक है। तो ये फर्स्ट क्लास है जिसमें हम आपको सिखाएंगे हिंदी की varnamala अ से अह तक पढ़ना पहचान करना, क से ज्ञ तक पढ़ना पहचान करना, साथ में आपको हिंदी की matra और barakhadi सारा का सारा जितना भी हिंदी सीखने का बेस है वो सारा का सारा यहीं पे आपको हम सिखा दूंगा, क्योंकि बेस मजबूत होगा ना तो आप हिंदी पढ़ना सीख जाओगे। एक पेड़ देखते हो ना, पेड़ अगर उसकी जड़ मजबूत होगा ना तो बहुत बड़ा गाछ बन जाएगा। एक बिल्डिंग घर, घर देखो, घर देखे हो ना बिल्डिंग, अगर उसका नेव, न्यूज होता है ना, नेव जो होता है अगर वो मजबूत है तो उस पर कई मंजिल बिल्डिंग जो है ना बन सकता है, लेकिन अगर उसका नींव कमजोर होगा तो वो ढह जाएगा। उसी तरह से अगर आपको हिंदी सीखना है तो आपकी जड़ मजबूत होगा ना तो आप आसानी से हिंदी पढ़ना, लिखना और बोलना सारा कुछ सीख जाओगे। तो आज के इस क्लास में आपका हम जड़ मजबूत कर देंगे। तो आइए सबसे पहले हम देखते हैं हिंदी की varnamala, जिसमें आपको हम पहले सिखाएंगे अ से अह तक पढ़ना, उसके बाद यहां पे हम पहचान करना भी सिखाएंगे, ठीक है। तो आइए इस क्लास को हम शुरू करते हैं। तो देखिए सबसे पहले हम आपको पढ़ना यहां पे सिखा देते हैं कि कैसे पढ़िएगा, ठीक है ना। और ध्यान से पढ़ते समय ध्यान से आपको पहचान भी करते रहना है, ठीक है, कि किस तरह से लिखा हुआ है, ताकि आपको पहचान करने को आएगा। यहां पे इधर से उधर क्रम बदल कर यहां पे लिखा गया है तो आप इसको आसानी से पहचान लेंगे, ठीक है। चल, चलिए यहां पे देखिए, हिंदी का जो स्वर होता है, पहला अक्षर होता है अ। क्या होता है? अ। देखिए पहले आपको हम पढ़ना यहां पे सिखा देते हैं कि इसको पढ़ेंगे कैसे, उसके बाद जो है ना आपको पहचान करना सिखाएंगे, ठीक है। देखिए यहां पे क्या है, आ ई, ये क्या है, छोटी ई है। इसके उच्चारण में कम समय लगता है। क्या लगता है? कम समय लगता है, ठीक है ना। ई, इसको ज्यादा खींचकर मत पढ़िएगा। ये क्या है? ई, बड़ी ई। देखिए इसके ऊपर टोपी आ गया है, ठीक है ना। तो ये क्या बन गया है? बड़ी ई बन गया है, ठीक है। इसके उच्चारण में इससे थोड़ा लंबा होता है, थोड़ा सा लंबा, ठीक है ना। अब देखिए यहां पे ये क्या है? ऊ, छोटी ऊ है। इसके उच्चारण में कम समय लगता है, जल्दी नहीं होता है, ह्रस्व ऊ है, जल्दी उच्चारण हो जाएगा ऊ। अब देखिए यहां पे बड़ी ऊ, क्या है? बड़ी ऊ, बड़ी ई के जैसा थोड़ा लंबा खींचकर पढ़िएगा, ठीक है ना। तो क्या है? बड़ी ऊ। इसका फर्क देखिए, इसमें पूंछ है, ठीक है, आगे हम बताएंगे आपको। ये क्या है? री। ये क्या है? ए। इसे क्या पढ़ते हैं? आए। इसको क्या पढ़ेंगे? ओ। ये क्या है? आओ। इसको अन या अम पढ़ते हैं और इसको पढ़ते हैं आहा। तो चलिए इसको जो है ना और हम पढ़ना सीखते हैं डायरेक्ट इसको, ठीक है। देखिए इसको अब बार बार पढ़ करके याद कर लीजिएगा, अगर याद नहीं होगा तो, ठीक है। चलिए यहां देखिए, अ आ ए ई ओ उ री ए आई ओ औ अन या अम आहा। तो इसी तरह से जो है आप बार बार अ से अह तक पढ़िए और पढ़ करके आप याद कर लीजिए, ठीक है। जब याद हो जाएगा तब उसके बाद जो है ना पढ़ते हुए, इन्हें कि याद हो गया तो पहचान हो जाएगा, नहीं, आप अ से अह तक पढ़िएगा और उसको पहचान करते जाइएगा। देखिए यहां पे अ किस तरह से है, अ देखिए तीन है ना, यहां पे डंडा एक अ हो गया, और ये क्या है? आ, सेम अ है, और इसमें क्या है?
आ की यहाँ पे डंडा लग गया एक, तो क्या बन गया, आ बन गया है, ठीक है। इसी तरह से देखिए यहाँ पे ई, छोटी ई इस तरह से है, ठीक है ना, तो क्या है, छोटी ई, बड़ी ई, देखिए इसके ऊपर टोपी है और ये क्या तीन के जैसा है, ऊ है, छोटी ऊ है, इसके उच्चारण में कम समय लगेगा, ठीक है, इसके भी उच्चारण में कम समय लगेगा, इसके भी उच्चारण में कम समय लगेगा, ठीक है। और ये क्या है, बड़ी ऊ है, देखिए तीन जैसा है लेकिन इसमें क्या है, एक बंदर के जैसा पूंछ खींच दिया गया है, तो क्या हो गया है, बड़ी ऊ हो गया है। और ये क्या है, री, देखिए ए आय, देखिए ऊपर एक एकले रहेगा तो ये क्या होगा, आय होगा, देखिए और रहेगा और इसमें क्या है, एक डंडा आएगा और ऊपर एक एकले होगा, तो इसको क्या पढ़ेंगे, ओ। देखिए इसको एकार कहते हैं, इसको ऐकार कहते हैं, इसको ओ कहते हैं, इसको हम ओकार कहते हैं, ठीक है ना, इसको ए आई ओ। अब देखिए यहाँ पे और रहेगा, सेमी डंडा रहेगा लेकिन दो एकले रहेगा, ठीक है ना, तो इसको क्या बोलेंगे, औकार बोलेंगे, ठीक है ना, औ, औ पढ़ेंगे इसको, औ। अब देखिए यहाँ पे अ सेम जैसे अ के जैसा रहेगा, इसके ऊपर बिंदी रहेगा, अनुस्वार इसको कहते हैं, इसको अन या अम पढ़िएगा, ठीक है। देखिए अ सेम अ के जैसा रहेगा लेकिन यहाँ पे ऊपर एक बिंदी रहेगा, एक नीचे रहेगा, इसको हम विसर्ग कहते हैं, ठीक है ना, इसका उच्चारण ह होता है, तो इसको क्या पढ़ेंगे, अह, ठीक है। तो इसी तरह से जो है आप अ से अह तक पढ़िएगा, याद कीजिएगा, और साथ में आपको देखना है कि अ किस तरह से लिखा हुआ है, आ किस तरह से लिखा हुआ है, छोटी ई किस तरह से लिखा हुआ है, इसको ई पढ़िएगा, ई खींच कर नहीं पढ़ना है, ई बड़ी ई, इसको खींच कर पढ़ेंगे। ओ, ऊ, ये छोटी ऊ किस तरह से लिखा हुआ है, ये वाला ऊ कि, किस तरह से लिखा हुआ है, री, री किस तरह से लिखा हुआ है, पढ़िएगा देखिएगा। ए, इसको भी पढ़ना है और देखना है कि ए किस तरह से है, ठीक है। उसके बाद आय, देखिए आय किस तरह से है, इसको देखना है और पढ़ना है। ओ, देखिए ओ किस तरह से लिखा हुआ है, औ, अन, आह। तो इसी तरह से जो है आप बार बार, चाहे दस बार हो, बीस बार हो, पंद्रह बार, जितना भी बार हो, आप जब तक इसको पढ़ते रहिएगा तब तक आपको पहचान न हो जाए, ठीक है। जब ये पढ़िएगा और लगेगा आपको कि हाँ अब मुझको पहचान हो गया है, तो यहां पे देखिए पहचान करने वाला यहां पे लिखे हैं। तो आइए अब हम आपका टेस्ट लेते हैं और आपको भी खुद का टेस्ट लेना है, ठीक है ना। इसको पढ़ने के बाद इसको जितना भी हम पढ़ा रहे हैं सभी को आपको कॉपी में लिख लेना है, ठीक है ना। इस क्लास को कंप्लीट पूरा लास्ट तक देखने के बाद, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे इधर से उधर लिखा गया है, आप इधर से देखकर मत पढ़कर बोलिएगा, ठीक है ना। तो चलिए, ये क्या है, ये क्या है बताइए, ये कौन सा ई है, ई है ना, ई छोटी ई है। अब बताइए ये क्या लिखा हुआ है, अय, क्या है, अय लिखा हुआ है। ये क्या है बताइए, ये क्या है, ये है री। अब बताइए ये क्या है, ऊ, बड़ी ऊ। देखिए इसे पूछ खींचा हुआ है ना, बड़ी ऊ। देखिए यहां पे ये क्या है? ओ, ओ है ना, और यहां पे है और एक डंडा है इसमें और एक एकले है, तो क्या पढ़ेंगे इसको? ओ। अब बताइए ये क्या है? अन या अम। देखिए ऊपर बिंदी है ना, ठीक है। चलिए अब देखिए यहां पे ये क्या है? अ, अ है ना। ए क्या है? ई। देखिए इसी के जैसा है ना, लेकिन इसके ऊपर क्या है? टोपी है, तो बड़ा ई है, ई। ये क्या है? आ। ये क्या है बताइए? ए। अब बताइए ये क्या है? आहा। देखिए आ है और दो बिंदी ऊपर नीचे है तो आहा होगा। और क्या है? ओ, छोटी ऊ है। तो इसी तरह से जो है आप इसको पहचान कर लीजिएगा। देखिए ये तभी आपको पहचान आएगा जब आप अ से अह तक अच्छे से पढ़िएगा और उसको देखिएगा। देखने के बाद जब आप खुद से यहां से लेकर यहां तक पूरा पढ़ देंगे सही सही, तब जाकर आप मान लीजिएगा कि अ से अह तक पहचान हो गया है। देखिए जब तक आप किसी भी भाषा को सीख रहे हैं, कोई भी भाषा हो उसको सीख रहे हैं, जब तक उनसे जो उसका अक्षर है शुरुआती का, अगर उसको नहीं पहचान कीजिएगा आगे आपको पढ़ना नहीं आएगा। जैसे इंग्लिश सीखना है तो ए बी सी डी को क्या करना पड़ेगा, याद करके पहचान करना होता है। उसी तरह से इसको जैसे अ से अह तक है, क से ज्ञ तक है, इसको जब तक आप पहचान नहीं कीजिएगा, याद नहीं होगा, तब तक आप आगे इंग्लिश नहीं सीख पाए, हिंदी नहीं सीख पाइएगा, ठीक है ना। तो आप जो है ना इसको बार बार पढ़िए, ठीक है। तो यहां पे एक बार देख लीजिए आप, ये क्या है? ई और उ, बड़ी उ, ई और बड़ी उ, ठीक है ना। तो इन दोनों के समय उच्चारण में कम समय लगेगा। ई उ, छोटी ई और छोटी उ है, ठीक है ना। और ये क्या है? बड़ा है दोनों, दीर्घ है, दीर्घ, थोड़ा लंबा उच्चारण होगा, डबल, इसके जैसा डबल उच्चारण होगा। ई और इसका उ, और इसको क्या पढ़ेंगे? ई उ, इसको ई उ। तो इसी तरह से जो है आप हिंदी का स्वर अ से अह तक बार बार पढ़िए। मैं इसको बार बार क्यों कह रहा हूं? ताकि आपको जो है ना इसी क्लास में याद हो जाएगा। आपको लग रहा है कि सर उबाऊ की बात को कितना बार बोल रहे हैं, नहीं, हम इसलिए बोल रहे हैं कि ताकि आपको याद हो जाए, ठीक है ना। तो इसको बार बार आप पढ़िएगा और पहचान कीजिएगा, ठीक है। तो आइए अब हम आपको जो है ना क से ज्ञ तक जो हिंदी का व्यंजन अक्षर है उसको पढ़ना और पहचान करना सिखाते हैं। इससे पहले हम सीखे थे हिंदी का स्वर अ से अह तक पढ़ना और पहचान करना, ठीक है। तो यहां पे देखिए, देखिए ये जो है ना इसको क्या पढ़ेंगे? क। देखिए क, क, देखिए क क्या आ रहा है? क में अ का ध्वनि आ रहा है, यानी साउंड आ रहा है। देखिए क, देखिए क जो है ना, क से ज्ञ तक जो है ये बना होता है दो अक्षरों से, एक तो आधा क और अ की साउंड मिलता है तब ये जाकर बनता है क। क्या बनता है? क। अगर हम अ का साउंड निकाल देंगे, अ को उच्चारण नहीं करेंगे तो क्या होगा? क, क, जल्दी उच्चारण होगा, ख ख ग ग घ। तो ध्यान रखिएगा इसका जो उच्चारण होता है क, इसीलिए इसका जो इंग्लिश भी होता है ना के ए से क, आधा क के लिए के और अ की साउंड के लिए ए लगता है, ठीक है ना। तो इसको क्या पढ़ेंगे? क, ठीक है ना। क से ज्ञ तक जितना भी अक्षर है hindi vyanjan का, उसमें अ का साउंड आता है क, ठीक है ना। तो इसी तरह से यहां पे देखिए इसको क्या पढ़ेंगे? क, ख, ग, घ, अंग। देखिए पहचान करने का तरीका है, हमसे बोलते हो कि सर हमको पहचान नहीं होता है, आगे पढ़ते जाते हैं पीछे से भूल जाते हैं। तो देखिए यहां पे देखिए क से अंग तक है, इसको पहले याद कर लीजिए। अगर याद भी नहीं हो रहा है ना तो पांच पांच जो अक्षर है उसको याद कर लीजिए। क से अंग तक पहले पढ़कर याद कर लीजिए और साथ में इसको पहचान भी कर लीजिए। उसके बाद जब पहचान और पढ़ना दोनों आ जाएगा, उसके बाद चाहे आपको याद नहीं है तो पहले क से ज्ञ तक याद कर लो, फिर उसके बाद च से य तक, ट से अ तक, थ से न तक, त से न तक, प से म तक, इसी तरह से पांच पांच अक्षर जो है ना आप याद कीजिए और उसको पहचान कीजिए, या आप पूरा डायरेक्ट पढ़कर याद कर लीजिए। जब याद हो जाएगा तो आपको क्या करना है, पांच पांच अक्षर को क्या करना है, पहचान करना है। पहले क से ज्ञ तक को पहचान कर लेना है कि क किस तरह से लिखा है, ख किस तरह से लिखा है, ग किस तरह से लिखा हुआ है, घ किस तरह से लिखा हुआ है, अंग किस तरह से लिखा हुआ है, ठीक है। उसके बाद जो है ना तब आप इसको पढ़िएगा, ठीक है। तो अभी हम आपको क्या पढ़ा है, क ख ग घ अंग। यहां पे देखिए च छ, साथ में देखते जाइए कि किस तरह से लिखा हुआ है अक्षर, ज झ इ ट ठ ड ढ अ त थ द ध न प फ ब भ म य र ल व तालाबे श। इसको हम घेर दे रहे हैं, इसको हम बाद में बताएं क्यों घेरे हैं, ठीक है। इसको पढ़ते हैं मूर्धन्य श, इसको भी घेर रहे हैं। इसको पढ़ते हैं दंत स, ह, छ, त्र, ज्ञ। तो इसी तरह से जो है आप पढ़िएगा। चलिए एक बार और हम शुरू से रिपीट कर देते हैं यहां तक, ताकि आपको जो है ना सुन करके अच्छे तरीके से याद हो जाएगा। अगर नहीं भी होगा तो इसको बार बार सुनिएगा तो याद हो जाएगा। देखिए यहां पे क, ख, ग, घ, अंग, च, छ, ज, झ, ञ, ट, ठ, ड, ढ, ण, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, तलाबे श, मूर्धन्य श, दंत स, ह, छ, त्र, ज्ञ। तो आप जो है ना इसको याद कर लीजिएगा। जब याद हो जाएगा तो इसको जो है ना फिर पढ़ना आपको, ये नहीं कि याद हो गया तो छोड़ दीजिएगा। याद करने के बाद आपको जो है ना क से ज्ञ तक पढ़ते रहना है, चाहे दस बार, पंद्रह बार, बीस बार, तीस बार, जितना बार हो आपको पढ़ते रहना है। पढ़ने का मतलब ये नहीं कि धड़ धड़ क ख ग घ अंग च छ ज झ ज, इसे बच्चों को बोलते हैं ना कि पढ़ो तो बच्चा लगता क ख ग घ अंग, इसे धड़ धड़ पढ़ने लगता है। तो ऐसा नहीं पढ़िएगा आप। पढ़ने का मतलब ये हुआ कि पढ़ना है और पहचान भी करना है। क देखिए क किस तरह से लिखा हुआ है, आपने को देखना है और दिमाग में इसको बिठाना है कि क किस तरह से लिखा है। ख, ख देखिए किस तरह से लिखा हुआ है, ग किस तरह से लिखा हुआ है। इसी तरह से आप क से ज्ञ तक को पढ़िएगा और पहचान कीजिएगा। जब पहचान हो जाएगा तो उसके बाद जो है ना आपको पहचान करने का जो हम यहाँ पे लिखेंगे उसके बाद पहचान कीजिएगा। उसको बताने से पहले यहाँ पे जो घेरा लगा है ना इसको हम बता दें। ये जो तीन श है ये कंफ्यूजन की पुरिया है, ठीक है ना, कि सर इसको कैसे पढ़ें। देखिए ये क्या है, तालव्य श, श जीभ जो है ना तालु के ऊपर जाता है तब इसका जो आवाज निकलता है श, श। देखिए श, श, जीभ ऊपर जाएगा श, श। और ये क्या है, मूर्धन्य श। इसका और इसका दोनों का जो है ना सेम उच्चारण होता है श, श। लेकिन इससे ज्यादा इसका प्रयोग होता है हिंदी में, ठीक है। तो ये दोनों स का जो उच्चारण होगा, श, क्या होगा? श। और इसका क्या होगा? इसको हम दंत स बोलते हैं। जीभ जो है ना दोनों दांत के बीच में आता है तब इसका उच्चारण होता है स, स। देखिए स, स, जीभ आ रहा है ना दांत के बीच, इसका उच्चारण क्या होगा? स। देखिए स और श, फर्क देखिए, स दंत स, श, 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 जीभ जो है ना तालु के ऊपर जा रहा है, श तो तालव्य श या मूर्धन्य श, और ये आएगा स तो र वाला स, ठीक है ना। इसीलिए यहां पे हम घेरे हैं कि ताकि आपका जो कंफ्यूजन है वो दूर हो जाएगा। एक और कंफ्यूजन आता है र और र का, ये भी कमेंट में आ रहा था हमारे पास कि सर ये कंफ्यूजन है, फोन भी आ रहा था मेरे पास। इसको देखिए यहां पे, इसको ड या र पढ़ेंगे, र, र, इसको र पढ़ेंगे, र, जैसे रमेश, और ये क्या है? ड, डमरू, जैसे सड़क, र, र, सड़क, सड़क, और ये क्या है? इसका क्या होगा? रकम, र, देखिए र और र, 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 देखिए अंतर, र, र आएगा तो ये वाला, र आएगा तो ए वाला र, ठीक, र ए वाला होगा, ठीक है, र, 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 ये होगा ड, इसका ड भी कहीं उच्चारण होता है, जैसे डमरू, ठीक है ना, सड़क, जड़, अकड़, ठीक, और ये क्या होगा? रमेश, रकम, रन, रथ, ठीक है। तो इस सभी का उच्चारण ध्यान रखिएगा, ये दोनों का श उच्चारण होगा और इसका स उच्चारण होगा, ठीक है, और इसका ड़ या ड और इसका र होगा, ठीक है। तो इसी तरह से जो है आप इसको बार बार पढ़िए और इसका आप जो है ना पढ़ते समय उच्चारण भी कर लीजिए। पहले तो आपको याद करना होगा और सही सही याद कीजिएगा, क से ज्ञ तक, ठीक है ना। अगर आप गलत याद कर लेंगे तो आपको गलत पहचान हो जाएगा, जब गलत पहचान हो जाएगा तो सारा खेल आपका खत्म हो जाएगा, सारा मेहनत बेकार हो जाएगा। तो आपको जो है ना क से ज्ञ तक अच्छे तरीके से पहले याद कर लेना है सही सही, उसके बाद जो है ना आपको पढ़ते हुए पहचान करना है। तो जब पहचान कर लेंगे तो आइए अब हम इन अक्षरों को क से ज्ञ तक जो है ना इधर से उधर कहीं क्या कहीं हम लिख देते हैं, उसके बाद हम लोग पहचान करते हैं। और आपको भी खुद से पहचान करके देखना होगा कि क्या मैंने जो पढ़ा है वो हमको पहचान हुआ है या नहीं हुआ, ठीक है। अगर पूरा पहचान कर देंगे तो समझिए आपको पहचान हो गया होगा। तो चलिए हम आगे उसको पहचान करना आपको हम सिखाते हैं। तो यहां पे देखिए पहचान करना सीखते हैं। यहां पे देखिए इधर से उधर कहीं कहीं लिखा गया है ना, तो देखिए ये तभी आप पढ़ पाइएगा, पहचान कर पाइएगा जब आप उसको अच्छे तरीके से क से ज्ञ तक याद करके पहचान कर लेंगे। तो आइए यहां पे देखिए कि आपको पहचान हुआ है या नहीं हुआ है, ठीक है। देखिए यहां पे ये क्या है, क, क्या है, क। अब बताइए ये क्या लिखा हुआ है, ल। देखिए ये पहचान कराने का मकसद ये है ताकि आपको जो है ना, जैसे जैसे यहां पे देखिए क, म और ल, देखिए अगर इन सभी को पहचान कर लेंगे तो शब्द लिखा हुआ मिलेगा आपको हिंदी में, तभी तो पढ़ पाइएगा ना। जैसे क, ये क्या है, म, ल, जब इसको पढ़िएगा, पहचान कर लिया अलग अलग शब्द को, तब ना इसको पढ़िएगा। कमल, अगर आपको पता नहीं होगा, इसको क को क पढ़िएगा, म को ल पढ़ दीजिएगा और ल को म पढ़ दीजिएगा, तो क्या आपका हिंदी जो होगा वो गलत नहीं होगा, हो जाएगा गलत। तो पहचान करने का एक ही मकसद है ताकि आपको हिंदी में लिखा हुआ मिलेगा आपको तो उसको पढ़ पाइएगा, ठीक है। तो देखिए ये क्या है, क, ल, और ये क्या है, प, ह, ख, ये क्या लिखा हुआ है, दंत स। अगर आपने पढ़कर पहचान कर लिया है तो मैं बोल रहा हूं, बोलने से पहले आप इसको बोलिए और जब मैं बोलूंगा ना तो उससे मिलाइएगा कि आपका सही हुआ या नहीं हुआ है। और जब हम आप पूरा आपका सही हो जाएगा तो समझिए आपको पहचान हो गया है, ठीक है। ये क्या है, य, ये क्या लिखा हुआ है, घ। अब देखिए यहां पे ये क्या लिखा हुआ है, र, ये क्या है, थ। अब बताइए ये क्या लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है अड़, ये क्या है, इय, ये क्या लिखा हुआ है, ठ, ये क्या है, ट। अब बताइए ये क्या लिखा हुआ है, ब, ये क्या लिखा हुआ है, च। अब बताइए क्या है, न, ये क्या लिखा हुआ है, झ, ये क्या है, ड या ड़, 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 ठीक है। ये क्या लिखा हुआ है, द, ये क्या है, भ, ये क्या है, छ, ये क्या है, अंग। ध्यान रखिएगा ड के जैसा रहेगा लेकिन यहां पे गोद में एक बिंदी रहेगा तो इसको पढ़ा जाएगा अंग, ठीक है ना। अब ये बताइए क्या है, ढ, ये क्या है, क्या है, मूर्धन्य श। देखिए इसका प के रहेगा लेकिन इसका पेट कटा हुआ रहेगा, देखिए प, ठीक है ना। तो क्या होगा, मूर्धन्य श, म, और ये क्या है, ज्ञ। अब बताइए ये क्या है, ज, ये क्या लिखा हुआ है, तालव्य श। देखिए यहां पे दंत स पढ़े, स, स इसका उच्चारण होता है स, और इसका क्या होता है, श, और इसका श, श।
व, ये क्या लिखा हुआ है? व। ये क्या लिखा हुआ है? फ। अब बताइए ये क्या लिखा हुआ है? ध। ये क्या लिखा हुआ है? छ। ये क्या लिखा हुआ है? त्र। तो इसी तरह से जो है आप यहां से लेकर यहां तक पढ़िएगा। अगर पूरा आप सही सही पढ़ देंगे तो समझ जाइएगा कि आपको पहचान हो गया है। जो भी अक्षर आपका इसमें गलती होगा, गलत पढ़े होंगे, उसको जो है ना अच्छे तरीके से पढ़ करके क से ज्ञ तक में जो है ना आप उसको पहचान कर लीजिएगा। उसके बाद फिर जो है ना इसको देखिएगा और जब पूरा पढ़ दीजिएगा तो समझ जाइएगा कि आपको पूरा पढ़ना और पहचान करना आ गया है। तो इसी तरह से जो है आप हिंदी की varnamala अ से अह तक और क से ज्ञ तक पढ़िएगा और पहचान कीजिएगा, ठीक है। ये तो आपका पहला स्टेप है। ये क्या हुआ, हिंदी सीखने का ये पहला स्टेप और बेसिक है, बेस है, ठीक है ना। जब इसको पहचान कर लीजिएगा अ से अह तक और क से ज्ञ तक पढ़ना पहचान करना, उसके बाद क्या होगा कि अब हम आपको बताते हैं इसके बाद क्या चीज सीखना है। तो इसके बाद आपको सीखना है हिंदी की मात्रा, मात्रा और barakhadi, ठीक है। अगर इन दोनों को आपने सीख गया तो पूरा हिंदी का जो भी होगा बेस वो पूरा कंप्लीट आपका हो जाएगा। अगर आप अ से अह तक और क से ज्ञ तक पहचान कर लेते हैं तो आपको तो पहले फर्स्ट ऑफ ऑल जो है आपका बिना मात्रा वाला शब्द जो है पढ़ना आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद अगर आप मात्रा और barakhadi को सीख लेते हैं, जो अभी हम इसके बाद बताएंगे, तो आपका जो है ना मात्रा वाला शब्द जो है पढ़ना आ जाएगा। यानी पूरा जैसे आप आगे जैसे प्रैक्टिस कीजिएगा पढ़ने का, हम आगे भी क्लास लेकर आएंगे, ठीक है ना, बिना मात्रा वाला और मात्रा वाला। तो उससे पहले जो इस क्लास में बताया जाएगा सारा का सारा आपको कंप्लीट करना होगा। तो चलिए अब हम सीखते हैं मात्रा और barakhadi, ठीक है ना। टोटली पूरा लास्ट तक ध्यान से देखते चलिएगा, क्लास थोड़ा लंबा होगा लेकिन आपके फायदे वाला होगा, ठीक है। तो आइए अब हम आपको जो है ना हिंदी की मात्रा जो है ना सिखाते हैं। अगर आप मात्रा को सीख जाते हैं और पहचान कर लेते हैं तो आपको जो है ना हिंदी की barakhadi आसान हो जाएगा सीखना। और ये दोनों क्लास आप हिंदी की मात्रा और barakhadi सीख जाते हैं तो आपको हिंदी सीखना, पढ़ना, बोलना और पूरा बिल्कुल आसान हो जाएगा। केवल थोड़ा सा प्रैक्टिस कर दीजिएगा, जो हम क्लास लेकर आएंगे उस क्लास में देख लीजिएगा, आपका पूरा हिंदी कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है।
तो देखिए मैं क्लियर कर दूं कि जो matra होता है ना, हिंदी का स्वर का होता है matra, हिंदी का व्यंजन का नहीं होता है। जो स्वर है ना अ से अह तक, इसी का matra होता है और इसका matra जो है ना हिंदी की vyanjan akshar पे लगता है। क्या है, जो देखिए अ से अह तक लिखे है ना, इसी का matra होता है और इसका जो है ना प्रयोग क से ज्ञ तक जो अक्षर है इन्हीं के ऊपर होता है, ठीक है ना। तो हम पहले matra को बता देते हैं, उसके बाद जो है ना इसका प्रयोग भी बताएंगे, ठीक है ना। और उससे बनने वाला जो क्लास होगा barakhadi, उसको हम पढ़ना आपको हम सिखाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखते हैं हिंदी की matra. देखिए तो matra जो है ना, ये देखिए क्या है, अ। तो आपको बता दूं कि अ का कोई matra नहीं होता है, अ का कोई matra नहीं होता है। लेकिन अ का जो साउंड है, हिंदी का जो व्यंजन है ना, क से ज्ञ तक लगा हुआ रहता है। मैं शुरू में बताया था ना कि क ख ग जब हम पढ़ना सिखाए थे आपको कि क से ज्ञ तक जो है ना उसमें अ का ध्वनि लगा हुआ रहता है, उच्चारण होता है अ का साउंड, ठीक है ना। तो यहां पे जो है ना अ का जो ध्वनि है वो हिंदी का जो व्यंजन है प्रत्येक अक्षर में लगा हुआ रहता है, जैसे क ख ग, ठीक है। लेकिन इसका कोई matra नहीं होता है, ठीक है। चलिए, matra का मतलब होता है इसका सिंबल, इसका पहचान, ठीक है ना। तो देखिए यहां पे आ, तो देखिए आ का जो matra होता है वो जो है ना इस तरह का होता है। क्या होता है, इसका matra इस तरह का होता है, एक डंडा रहेगा, ठीक है ना। तो इसका क्या उच्चारण होगा, आ, इसका जो साउंड निकलेगा आ निकलेगा, ठीक है ना। देखिए पहले लिख देते हैं उसके बाद बताएंगे, ठीक है ना। देखिए ये क्या है, छोटी ई। तो छोटी ई का जो देखिए matra जो है वो किस तरह का होता है, एक डंडा रहेगा और इसकी सिरा जो है ना बाएं से दाएं की ओर इस तरह से झुका हुआ रहता है। तो ये क्या है, छोटी ई की matra। क्या है, छोटी ई की matra है, ठीक है ना। तो आप इसको पहचान कर लीजिए, ठीक है ना। क्या कर लीजिए, इसको जो है ना पहचान कर लीजिए। ये क्या है, छोटी ई की matra है। इसके उच्चारण में कम समय लगेगा, ठीक है ना। इसका जब हम प्रयोग बताएंगे तो वहां पे क्लियर हो जाएगा। देखिए यहाँ पे अब देखते हैं बड़ी ई की matra। तो इसका matra देखते हैं किस तरह का होता है। देखिए यहाँ पे एक डंडा रहेगा सेम इसके जैसा, लेकिन इसका जो सिरा होगा ना दाएं से बाएं की ओर इस तरह से झुका हुआ रहेगा, ठीक है ना। तो ये क्या है, छोटी ई की matra, और ये क्या है, बड़ी ई की matra। इसका जो उच्चारण होगा ई, और इसका क्या होगा? ई, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे छोटी उ, तो इसका जो मात्रा होगा इस तरह का होगा, आप पहचान कर लीजिए। ये क्या है? छोटी उ की मात्रा है। क्या है? छोटी उ की मात्रा है, ठीक है। ये क्या है? छोटी ओ की मात्रा। इसका जो आवाज निकलेगा ओ निकलेगा, ओ, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे बड़ी ओ की मात्रा, तो बड़ी ओ की मात्रा जो है ना इस तरह से रहेगा, इसका उल्टा रहेगा इसमें, ठीक है। इसमें रहता है इस तरह से तो छोटी ओ की मात्रा, इसमें रहता है तो बड़ी ओ की मात्रा, ठीक है। इसका उच्चारण उ होगा तो इसका उच्चारण उ होगा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं री की मात्रा, तो री की मात्रा जो है ना इस तरह का होगा। क्या रहेगा? इसका मुंह जो है ना खुला हुआ रहेगा दोनों साइड से एक बराबर इस तरह से। री क्या है? री की मात्रा है, ठीक है। अब देखते हैं ए की मात्रा, तो ए की मात्रा जो है ना इस तरह का होगा, एक एकले रहेगा। क्या रहेगा? एक एकले रहेगा, ठीक है ना। तो इसको क्या पढ़ा जाएगा? ए की मात्रा, इसको हम एकार भी कहते हैं, ठीक है ना। क्या होगा? ए की मात्रा है। अब देखते हैं आई की मात्रा, तो सेम इसी के जैसा, लेकिन इस पे अब दो एकले आएगा तो क्या होगा? आई की मात्रा, एक सिंगल रहेगा तो ए की मात्रा, डबल रहेगा तो आई की मात्रा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं ओ की मात्रा। देखिए सेम अ को हटा देंगे तो ओ की मात्रा मिल जाएगा। इसमें क्या होगा? सेम एक एकले रहेगा इसके जैसा, लेकिन इसमें क्या होगा? एक डंडा आएगा इस ये वाला, ये वाला, ठीक है ना। तो क्या बन गया? ओ, ओ की मात्रा है, ठीक है ना। एक एकले रहेगा और एक डंडा रहेगा, तो क्या होगा? ओ की मात्रा। इसका जो उच्चारण होगा ओ होगा, क्या होगा? ओ, ठीक। चलिए अब देखते हैं यहां पे औ, तो देखिए इसका मात्रा किस तरह का होता है, सेम इसी के जैसा होगा, ठीक है, यहां पे, लेकिन एक और एकले इस पे रहेगा, डबल एकले रहेगा। क्या रहेगा? डबल एकले रहेगा, ठीक है ना। इस तरह का डबल एकले रहेगा। सिंगल इस तरह का एक डंडा रहता है और एक एकले रहता है तो ओ की मात्रा, डबल ऊपर एकले रहेगा और नीचे डंडा रहेगा तो क्या पढ़िएगा? औ की मात्रा, ठीक है। अब देखिए यहां पे अन या अम की मात्रा, तो क्या होगा? एक बिंदी यहां पे चलेगा, इसको अनुस्वार कहते हैं। इसका कहीं पे जो है ना आधा म के रूप में भी उच्चारण होता है, ठीक है ना। अधिकतर जो है ना इसका उच्चारण क्या होता है? अनुस्वार, आधा न के रूप में होता है, ठीक है ना, जैसे अंग अंग, ठीक है ना। तो इसको आप पहचान कर लीजिए, बिंदी रहेगा तो अन की मात्रा या अम की मात्रा, ठीक है। अब देखिए अह की मात्रा, एक बिंदी ऊपर और एक नीचे रहेगा, ठीक है। तो ये क्या होगा? अह की मात्रा होगी, इसका उच्चारण ह होता है, ठीक है ना। तो ये रहा hindi ki matra, ठीक है ना। तो आप इसको जो है ना अच्छे तरीके से अपने कॉपी में लिख करके पहचान कर लीजिएगा, ठीक है ना। यहां से आ की matra से अ का कोई matra नहीं होता है, ठीक है ना। तो इसको आप रिपीट कर लीजिएगा। चलिए एक बार रिपीट करते हैं। तो अ का कोई matra नहीं होता है, ये क्या है, आ की matra, ये क्या है, छोटी ई की matra, पहचान कर लीजिए। ये है बड़ी ई की matra, छोटी उ की matra, ये बड़ी उ की matra, री की matra, ए की matra, आई की matra, ओ की matra, औ की matra, अन या अम की matra, अह की matra, ठीक है ना। तो इसको आप अच्छे तरीके से पहचान कर लीजिएगा, ठीक है ना, और याद भी कर लीजिएगा और लिखना भी सीख जाइएगा, ठीक है ना, क्योंकि यही चीज आपको आगे hindi जब पढ़ना सीखिएगा ना तो उसमें आपको मिलेगा, ठीक है। तो आइए इसका हम प्रयोग देखते हैं। प्रयोग करने के बाद जो है ना उसके बाद आपको हम hindi की barakhadi आपको हम सिखाएंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे तो पहला अक्षर हम लेते हैं क। क से ज्ञ तक जो है ना इसी के ऊपर जो है ना इस matra को प्रयोग किया जाता है या लगा हुआ आपको मिलेगा, उसी को पढ़ना होगा। देखिए तो पहला अक्षर हम क लेते हैं, ठीक है ना, क्या लेते हैं, क। तो पहला अक्षर क है, तो क देखिए इसका पहला, इसमें क्या है, क, अ का साउंड आया ना, क, इसमें जो है आधा क और अ, देखिए इसका कोई matra नहीं होता है, लेकिन hindi का जो प्रत्येक व्यंजन है उसमें लगा हुआ रहता है, ठीक है ना, maine शुरू में बोला था, ठीक है। तो क, अब देखिए अब क में आ की matra का प्रयोग करना है या लिखा हुआ कैसे रहेगा, तो देखिए यहां पे क में आ की matra इस तरह से लगता है, किसी भी अक्षर के आगे इस तरह से लगेगा आ की matra। तो क्या होगा, क में आ का साउंड एक साथ निकलेगा तो क्या निकलेगा, का। देखिए कोई matra नहीं है तो सिंपल अक्षर है क। जैसे इस पे आ की matra लग गया तो इसका क्या होगा, उच्चारण बदल गया, इसका साउंड बदल गया, क्या हो गया, का। क में आ का साउंड, क आ मत पढ़िएगा, ठीक है ना, क आ का एक साथ पढ़िएगा, ठीक है ना। अब देखिए यहां पे क और क में जो है ना छोटी ई की matra का प्रयोग करना है, तो देखिए इसका आवाज कैसे निकलेगा। देखिए यहां पे तो ये जो है ना अक्षर के बाएं साइड में एक डंडा लिखाएगा और इसकी सिरा बाएं से दाएं की ओर इस तरह से झुका हुआ रहेगा, ठीक है ना। तो क में अब हम छोटी ई का साउंड को निकालना है, क्योंकि इस पे छोटी ई की matra लगा है, तो क्या पढ़ेंगे इसको, की। क में छोटी ई की matra की, छोटा उच्चारण होगा की, की। क ई मत पढ़िएगा, क ई गलत हो जाएगा, की। क में छोटी ई की matra की। अब देखिए यहां पे क में बड़ी ए की मात्रा का प्रयोग करना है तो सेम अब बड़ी ए की मात्रा जो है ना अक्षर के आगे इस तरह से डंडा लगेगा और इसका सिरा जो है ना दाएं से बाएं की ओर इस तरह से झुका हुआ रहेगा। तो इसको क्या पढ़ेंगे? की, यानी क में बड़ी ई की मात्रा, तो क्या पढ़ेंगे? की। इसको पढ़ेंगे की, इसके उच्चारण में कम समय लगेगा। और इसको क्या पढ़ेंगे? की। इसको कई मत पढ़िए, की की, थोड़ा लंबा उच्चारण इससे होगा, ठीक है। अब आइए देखिए यहाँ पे क, ठीक है, तो यहाँ पे छोटी ओ की मात्रा इसमें लगेगा, तो देखिए अक्षर के नीचे इस तरह से लगता है, ठीक है ना। तो इसको पढ़ा जाएगा क में छोटी ओ का साउंड एक साथ उच्चारण होगा, ठीक है ना। तो क्या पढ़ेंगे? कु। क में छोटी ओ की मात्रा एक साथ लग गया है तो क्या पढ़ेंगे? कु। क में छोटी ओ की मात्रा क्या पढ़ेंगे? कु। अब देखिए यहां पे क में बड़ी ओ की मात्रा का प्रयोग करना है तो कैसे उसका उच्चारण होगा, प्रयोग कैसे किया जाएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे क में बड़ी ओ की मात्रा तो इस तरह से लगेगा, ठीक है ना। देखिए यहाँ पे इसको कु और इसको क्या पढ़ेंगे? कु। क में बड़ी ओ की मात्रा तो क्या बन गया? कु। इसको कु, कु इसमें रहेगा तो कु और इसमें रहेगा तो कु, ठीक है। अब देखिए यहां पे क और इसमें क्या है, री की मात्रा का प्रयोग करना है तो नीचे इस तरह से लगेगा, तो क के साथ री का उच्चारण होगा, तो इसको करी मत पढ़िए, क्री, क्री क्या पढ़ेंगे? क्री। क्या पढ़ेंगे? क्री। अगर ख पे लगता है तो ख्री, ग पे लगता है तो ग्री, ठीक है। अब देखिए यहां पे क पे जो है ना ए की मात्रा का प्रयोग करना है तो यहां पे एक एकले आ जाएगा, ठीक है। तो क्या बन गया? क के साथ जो है ना ए का साउंड निकलेगा तो क्या बनेगा? के। क ए मत पढ़िएगा, के। क पे ए की मात्रा क्या पढ़ेंगे? के। क्या पढ़ेंगे? के, ठीक है। यहां पे देखिए, अब देखिए यहां पे क पे आई की मात्रा का प्रयोग करना तो डबल एकले आएगा ना, इस पे एक एकले रहेगा तो एक की मात्रा तो के, डबल रहेगा तो कै, ठीक है। तो इसका उच्चारण क्या होगा? कै। क पे आई की मात्रा आ गया तो क्या क ए मत पढ़िए, कै, कै पढ़ेगा, ठीक है ना। ग पे रहेगा तो गए, ठीक है ना। देखिए यहां पे, अब देखिए यहां पे क और इसमें क्या है, ओ की मात्रा का प्रयोग करना है तो क में यहां पे ओ की मात्रा जो है अक्षर के आगे डंडा रहेगा और इस पे एक एकले आएगा तो क्या होगा? क के साथ ओ का साउंड एक साथ निकालेंगे, को, क में ओ की मात्रा को, ख पे रहेगा तो खो, ग पे रहेगा तो गो, ज पे रहेगा तो जो, ठीक है। तो यहां पे देखिए क्या बन गया, को। अब देखिए यहां पे क में औ की मात्रा लगा तो सेम यहां पे डंडा रहेगा, लेकिन इसमें क्या होगा, डबल एकले आएगा, तो एक रहेगा इस तरह से डंडा और एकले, तो को डबल ऊपर एकले रहेगा, डंडा रहेगा तो क्या पढ़ेंगे इसको, कौ। क में औ की मात्रा, क औ मत पढ़िएगा, कौ कौ कौ, ठीक।
अब देखिए यहाँ पे क और यहाँ पे जो है ना एक बिंदी रहेगा, तो इसको क्या पढ़ेंगे? कन, कन, कन या कम, ठीक। अब देखिए यहाँ पे क रहेगा और यहाँ पे अह की मात्रा रहेगा, ठीक है। इसको अनुस्वार कहते हैं और इसको अह की मात्रा, तो इसको क्या पढ़ेंगे? कह, यानी ये जहां पे भी लगा रहेगा, जिस अक्षर पे लगा रहेगा, अक्षर के आगे यहाँ पे लगता है और अनुस्वार जो है ना अक्षर के ऊपर लगता है, और ये जो है अक्षर के ऊपर दाएं साइड आगे लगेगा और एक बिंदु ऊपर है और एक नीचे, तो इसका ह उच्चारण होगा। किसी भी अक्षर पर लगा रहेगा उस अक्षर के बाद ह का उच्चारण होगा। जैसे क में अह की मात्रा क्या पढ़ेंगे? कह, कह। इसका प्रयोग जो है ना अधिकतर संस्कृत में होता है, ठीक है। तो ये देखिए, ये रहा आपका मात्रा का प्रयोग, और प्रयोग करते करते यहां पे देखिए barakhadi तैयार हो गया है। इसी तरह से जो है ना आप क से ज्ञ तक जो है आप प्रयोग करते हुए उसको आप पढ़ सकते हैं, ठीक है ना। मात्रा का जैसे आपने क पे किया है तो इसी तरह से यहां पे ख पे रहेगा, ख, खा, इसी तरह से यहां पे रहेगा खी, खी। जब हम आपको जो है ना पढ़ना सिखाएंगे तो उसमें जो है ना आपको क्लियर हो जाएगा barakhadi इसी क्लास में, ठीक है ना। तो आइए इसको एक बार हम पढ़ देते हैं। Barakhadi जो मात्रा प्रयोग हुआ है ना, देखिए यहाँ पे इसमें कोई मात्रा नहीं है तो क्या होगा? क, क में आ की मात्रा है तो इसको क्या पढ़ेंगे? का। ये क्या है? की। क में छोटी ई की मात्रा है तो छोटा उच्चारण होगा की, की। देखिए यहाँ पे क में बड़ी ई की मात्रा क्या होगा? की। यहाँ पे देखिए कु, क में छोटी उ की मात्रा तो क्या होगा? कु। यहां पे देखिए कु, क में बड़ी ओ की मात्रा तो क्या पढ़ेंगे इसको? कु। अब देखिए क में री की मात्रा क्री, क में ए की मात्रा के, क पे आई की मात्रा कै, इसको क्या पढ़ेंगे? क में ओ की मात्रा को। यहां पे देखिए क में औ की मात्रा कौ, क पे अनुस्वार यानी अन की या अम की मात्रा तो कन या कम, इसको क्या पढ़ेंगे? कह, ठीक है। तो इसी तरह से जो है आप मात्रा का प्रयोग करते हुए किसी भी अक्षर पे उसको पढ़िएगा। तो ये रहा हिंदी की मात्रा और इसका प्रयोग और इसका उच्चारण, ठीक है ना। तो आप इसको अच्छे तरीके से पढ़ लीजिए, पहचान कर लीजिए और इसका प्रयोग करना भी सीख लीजिए। तो चलिए अब हम आपको क से ज्ञ तक इन सभी का मात्राओं का प्रयोग करते हुए यहाँ पे बोर्ड पर लिख करके आपको हम पढ़ना सिखाएंगे, यानी barakhadi जो है ना अब पढ़ना आपको हम सिखाएंगे, इसी से barakhadi बनता है, ठीक है। तो यहां पे देखिए अब, अब हम सीखेंगे barakhadi क से ज्ञ तक, इसको कैसे पढ़ा जाएगा, ठीक है ना। तो ऊपर जो है ना यहाँ पे हम आपको बता दिए हैं, देखिए सभी पे है ना मात्रा प्रयोग हुआ है ना, तो देखिए इसको कैसे पढ़ा जाएगा, ठीक है ना। देखिए यहाँ पे ये क्या है, अब हम देखेंगे सबसे पहले क का barakhadi पढ़ना, ठीक है। क का की की को कु क्री।
के, कै, को, कौ, कन या कम, कह। अब यहां पे देखिए ख का barakhadi, देखिए ख, खा, खी, खी, खो, खू। देखिए मेरी आवाज पर ध्यान रखिएगा, जहां पे छोटा रहेगा matra वहां पे छोटा जल्दी उच्चारण हो जाएगा। जैसे छोटी ई की matra में और छोटी ओ की matra में जल्दी हो जा रहा है, ठीक है ना, इसको ध्यान रखिएगा। ख्री, खे, खाए, खो, खाओ, खन या खम, ख। अब देखिए यहां पे ग का, तो देखिए यहां पे ग, गा, गी, गी, गो, गु, ग्री, गे, कै, गो, गौ, गन या गम, गह। अब देखिए यहां पे घ का, देखिए यहां पे घ, घा, घी, घी, घु, घू, घ्री, घे, घाय, घो, घाओ, घन या घम, घ। देखिए यहां पे अंगा का हम नहीं लिखे हैं क्योंकि हिंदी में अंग और इया का प्रयोग नहीं होता है। ये दोनों का जो है ना barakhadi हम नहीं सिखाएंगे क्योंकि इसका प्रयोग जो है ना हिंद संस्कृत में होता है, हिंदी में नहीं होता है, ठीक है ना। तो इसी तरह से आप पढ़िएगा। तो चलिए आगे हम और भी अक्षरों को जो है ना barakhadi आपको हम पढ़ना सिखाते हैं। तो यहां पे देखिए अब हम सीखेंगे च का barakhadi. देखिए च, चा, ची, ची, चु, चू, च्री, चे, चय, चो, चौ, चन या चम, चह। यहां पे देखिए छ का छ, छा, छी, छी, छु, छू, छ्री, छे, छै, छो, छौ, छन या छम, छह। ज का देखिए ज, जा, जी, जी, जू, जू, ज्री, जे, जय, जो, जाओ, जन या जम, जह। अब यहां पे देखिए झ का barakhadi, झ, झा, झी, झी, झु, झू, झ्री, झे, झाए, झो, झाओ, झन या झम, झ। देखिए अगर आपको क्लास बोर लग रहा होगा तो ध्यान रखिएगा, जैसे यहां पे लिखा है ना, ये क्या लिखा हुआ है, देखिए इसमें matra लगा है ना, अगर इस matra को पढ़ना सीख जाते हैं तो इसको आसानी से पढ़ देंगे। जैसे क में छोटी की matra की, स में आ की matra, सा न, क्या पढ़ेंगे इसको, किसान, ठीक है ना। तो इसको पढ़ने के लिए हम ये जो है ना matra को और barakhadi को आपको हम बता रहे हैं, ठीक है ना। तो देखिए यहाँ पे इया का हम नहीं लिखे हैं क्योंकि इया का कोई matra हिंदी में प्रयोग नहीं होता है। तो चलिए आगे हम और भी अक्षरों का सीखते हैं। तो यहां पे देखिए अब हम ट का barakhadi देखते हैं। ट, टा, टी, टी, टू, टू, ट्री, टे, टै, टो, टौ, टन या टम, टह। देखिए यहां पे ठ का, ठ का देखिए, ठ, था, ठी, ठी, ठू, ठू, थ्री, ठे, ठै, ठो, ठौ, ठन या ठम, ठह। अब देखिए यहाँ पे ड़ या ड, ठीक है ना, तो दोनों तरीके से हम आपको पढ़ना सिखाएंगे। पहले ड का देखिए, ड, डा, डी, डी, डो, डू, ड्री, डे, डाय, डो, डाओ, डन या डम, डह। अब देखिए इसको एक बार हम ड़ का पढ़ते हैं। ड़, ड़ा, ड़ी, ड़ी, रो, रू, ड़ी, रे, ड़ै, रो, रौ, रन या रम, रह। अब देखिए यहाँ पे ढ का, ठीक है ना, तो ढ, ढा, ढी, ढी, ढु, ढू, ढ्री, ढे, ढाए, ढो, ढाओ, ढन या ढम, ढ। अब देखिए यहाँ पे अणा का पढ़ेंगे, क्योंकि अणा का जो है ना हिंदी में प्रयोग होता है, जैसे प्राण, पानी, ठीक है, होता है ना, इस तरह से। देखिए यहाँ पे अणा, अणा, इणी, इणी, अणो, अणो, इणरी, अणे, अणय, अणो, अणो, अणन या अणम, अणह। तो चलिए आगे हम और भी सीखते हैं। तो अब हम पढ़ेंगे त का बारह खड़ी। देखिए त, ता, ती, ती, तु, तू, त्रि, ते, तय, तो, तौ, तन या तम, तह। अब देखिए यहाँ पे थ का, थ, था, थी, थी, थु, थू, थ्री, थे, थय, थो, थौ, थन या थम, थह। अब देखिए यहाँ पे द का, द, दा, दी, दी, दु, दू, द्री, दे, दय, दो, दौ, दन या दम, दह। अब देखिए यहाँ पे ध का, ठीक है, देखिए यहाँ पे लास्ट तक देखते रहिएगा, क्लास थोड़ा लंबा हो गया है, बहुत लंबा हो गया है, लेकिन कोई बात नहीं, आप यहाँ पे लास्ट तक जरूर जरूर देखिएगा, ठीक है ना। ध, धा, धी, धी, धु, धू, ध्री, धे, धय, धो, धौ, धन या धम, ध। ठीक है, यहां पे देखिए न का, न, ना, नी, नी, नु, नु, निरी, ने, नय, नो, नौ, नन या नम, नह। तो चलिए आगे हम और भी सीखते हैं। तो यहां पे देखिए प का, प, पा, पी, पी, पु, पू, प्री, पे, पै, पो, पौ, पन या पम, पह। अब देखिए यहाँ पे फ का, फ, फा, फी फी, फो, फू, फ्री, फे, फै, फो, फौ, फन या फम, फह। अब देखिए यहाँ पे ब का, ब, बा, बी बी, बु बू, ब्री, बे, बै, बो, बौ, बन या बम, बह। अब यहां पे देखिए भ का, भ, भा, भी भी, भू भू, भ्री, भे, भय, भो, भौ, भन या भम, भह। अब सीखेंगे यहां पे म का, म, मा, मी मी, मु, मो, मृ, मे, मय, मो, मौ, मन या मम, मह। तो चलिए आगे और भी सीखते हैं। तो यहां पे देखिए य का, य, या, यी यी, यु यू, री, ये, यै, यो, यौ, यन या यम, यह। अब देखिए यहां पे र का, ठीक है, र का देखिए, र, रा, री री, रू देखिए इस तरह का छोटा रू, रू बड़ा रू, री री, रे, रै, रो, रौ, रन या रम, रह। अब देखिए यहां पे ल का, ठीक है, ल, ला, ली ली, लो, लू, लरी, ले, लय, लो, लौ, लन या लम, लह। अब देखिए यहां पे व का, व, वा, वी वी, ओ, उ, विरी, वे, वय, ओ, वौ, वन या वम, वह। अब देखिए तालव्य श, जिसका उच्चारण श होता है, देखिए श, शा, she she, show, शू, श्री, शे, शय, शो, शौ, शन या शम, शह। तो चलिए आगे और भी सीखते हैं। तो यहां पे देखिए मूर्धन्य श का देखेंगे, यानी श, श, शा, शे, शी, शो, शु, श्री, शे, शय, शो, शौ, शन या शम, शह। अब यहां पे देखिए दंत स का barakhadi देखेंगे, यानी स का स, स, सा, सी, सी, सो, सु, श्री, से, सय, सो, सौ, सन या सम, सह। अब यहां पे देखिए ह का barakhadi, देखिए ह, हा, हे, ही, हो, हु, ह्री, हे, है, हो, हौ, हन या हम, ह, ह। अब देखिए यहां पे छ का छ, छा, छी, छी, छु, छु, छ्री, छे, छै, छो, छौ, छन या छम, छ। अब देखिए यहां पे त्र का त्र, त्रा, त्रि, त्रि, त्रो, त्रु, त्रि, त्रे, त्रय, त्रो, त्रौ, त्रन या त्रम, त्रह। अब देखेंगे ज्ञ का, यानी लास्ट अक्षर होगा हमारा barakhadi का ज्ञ, ठीक है। ज्ञ, ज्ञा, गी, गी, ज्ञो, ग्यू, ग्री, ज्ञ, ज्ञ, ज्ञो, ज्ञो, ज्ञन या ज्ञम, ज्ञ। तो दोस्तों इस तरह से जो है आप क से ज्ञ तक जो अक्षर है उसका आप barakhadi पढ़ना, लिखना, बोलना सीखिएगा। तो अब आपका क्या काम है, जो भी इसमें आपने सीखा है उसको अपने कॉपी में लिख लीजिए। जैसे हम बताए हैं वैसे जो है ना आप अपने कॉपी में लिख करके अच्छे तरीके से याद करके पहचान कर लीजिए और साथ में पढ़ना, लिखना और बोलना सभी कुछ सीख लीजिएगा, क्योंकि हिंदी सीखने का यही बेस होता है, चाहे आप पढ़ना सीखना हो, लिखना हो या बोलना हो। अगर आप इसको अच्छे तरीके से कंप्लीट कर लेते हैं, मुझे मालूम है कि एक बार में ये नहीं होगा कंप्लीट, आपको इसको कंप्लीट करने में दो दिन, तीन दिन, चार दिन, पांच दिन, छह दिन, सात दिन, आठ दिन, जितना दिन भी लगे आपको लगाना है। इसको बार बार और रिपीट कर लेते हैं, अच्छे से समझ जाते हैं, तो आपको जो है ना आगे हिंदी पढ़ने वाला जो क्लास आएगा उसमें जो है ना आपको किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, आप आसानी से हिंदी पढ़ना, सीख जाओगे। तो चलिए आज के इस हिंदी मास्टर के क्लास वन में, यानी मास्टर क्लास वन में बस इतना ही। आज का क्लास आपको कैसा लगा है हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। और इस क्लास को जो है ना ईमानदारी से आप अपने सभी फ्रेंड को, उस फ्रेंड को शेयर करना जो लोग हिंदी पढ़ना लिखना या बोलना सीखना चाहते हैं, ताकि वे भी इस क्लास के माध्यम से हिंदी पढ़ना लिखना बोलना जो बेसिक है वो सीख लें। तो जय हिंद फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Bye bye, good night friend.